नमस्कार दोस्तों मैं पद्मजा भुबनेश्वर ब्लेसिंग टीम से हम चाचा कर रहे हैं तरकम सद्यान जी के द्वरा लिखी हुई किताब कर्म और पुना जन्म के आठवे चाप्टर जो है The Other World and Karma उसके हम दुतिय खंड पे आज हैं हमने पहले खंड में जो चाचा की थी इसमें हमने जाना था जो Other World क्या है जैसे हमारे अर्थ के बाद जो कितनी सारी Bodies होती हैं हमने जाना था Earth, फिर Atheric Body, फिर Astal Body, फिर Mental Body मतलब यह जो Plains हैं इस Plains के बारे में हमने कल पढ़ा था और हमने ये भी जाना था कि कितने प्रकार, जो 5 प्रकार के Travellers हैं वो इस तरह से Journey में यात्रा करते हैं इसमें हम जानते हैं, आज के खंड में हम दो प्रकार जो पहला प्रकार हो दुतिय प्रकार के जो Travellers हैं उनके बारे में भात करेंगे पहले प्रकार के लोग, ऐसे लोग होते हैं, जो Mental Plane तक जाते हैं लेकिन एक Cocoon के तरह, वो कुछ भी नहीं जानते हैं, उनके साथ क्या हो रहा है उतलब, 80% of Humanity या मानवता के 80% लोग इसी काटेगरी में आते हैं जो जागरुप बिल्कुल भी जागरुप नहीं होते हैं, वो बस जाते हैं, वो जो मर जाते हैं, बस मर जाते हैं उससे आगे उनका कोई चेतना नहीं होता है, वो एत्रिक प्लैन में जाते हैं, इमोशनल प्लैन और मेंटल प्लैन में भी जाते हैं लेकिन एक कोकुन की तरह उनका उन्हें वापस मतलब उनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है उनके साथ और क्या होना चेए और प्रकृति जो नेचर ने उसको वापस धर्ती पे भेज देता है ताकि वो जागरुक हो या फिर अपने उनका कर्म के बार में वो अगर 2% मान लीजे जागरुक हैं फिजिकल प्लेन में तो बस अन्या संसार में भी वो 2% ही जगे रहेंगे वो जागरुक नहीं होंगे मतलब हमारी जो जागरुक था हमारी फिजिकल प्लेन में हमारे जीवन के उपर निर्वर करता है हम फिजिकल प्लेन मतलब यह अर्थ फिजिकल बॉडी हमारा होता है, वो इस phase में हम कितने जागरूख हैं, या किस हिसक्षाब से हम अपना life हैं, यहाँ पे, उसी के उपर ही depend करता है, जो आगे के plane में भी हमारी life में हम कितने जागरूख होंगे, उसी के उपर depend करता है. Elimination, other world में नहीं होता मतलब जो awakening या प्रोसेस अगर 2% से वहाँ पे 5% होने का expect कर रहे हैं तो ऐसा नहीं होता है अन्यस अंसान में हम कोई master नहीं हो सकते हैं हम बस देखते रहते हैं कि हमारी जो कम है वो चल ही रहा है कुछ भी उसमें addition नहीं होता है या growth या evolution की chances कुछ भी other plan में नहीं होता है जो कुछ भी है यही physical world में ही है तो इसका सीधा या लगा सकते हैं सीधा अर्थ अगर इसका निकाला जाए तो यहीं होगा कि हमारी evolution का process यहीं बस धर्ती पे ही मतलब जारी रहता है वहाँ पे वो stop हो जाता है वह जो इतना अगर 2% है तो वह 2% में ही खुम फिर के वह पर संप्रुथवी में आते हैं 2% से 20% तक का journey करने के लिए हमें फिर physical body में ही आना होता है यहाँ पे एक सवाल शायद हम सब में उबर सकता है कि evolution क्या होता है evolution मतलब हमारी जो awakening होती है या फिर हम जो जानना मतलब हम जो जागरुख होते हैं किस चीज के लिए हमने समझा था पिछले चैप्टर में love light and beauty जो principles है प्यार का जो principles नियम है या light की जो नियम है या फिर beauty के लिए इन तीनों को अगर के लिए हैं जब हम जागरुख हो मतलब माली जे कैसे love मतलब जैसे पिछले एक उधारन में लेकर ने कहा था पिछले जो खंड में कि कोई हमें बूरा पुला कह दिया तो हम immediately react करके उतना ही love principle को हमने वहाँ पे तोड़ दिया अगर हमारे मन में कोई विचार आ रहे हैं जैसे जलसी आ रहा है या कोई गंदे विचार आ रहे हैं जो अच्छे नहीं है तो वह light की principle को हम वह effect होता है हमारा या फिर beauty हम किसी चीज को किसी को एक अच्छी चीज को हम बुराई से अपनी या फिर अपनी dark forces के साथ उसका देते हैं या किसी की beauty मतलब not physical beauty एक mental beauty के बारे में भी वही कहा जा सकता है और किसी जगह की बारे में वही कहा जा सकता है तो हमारा कोई भी action अगर यहां पर जो evolution में हमें इस जो principle है यह तीन तिरा की जो principles है इसके लिए हमें जागरुक बहना रहता है तो अगर मान लिजा हम तो बस वहीं पर खत्म हो गया लेकिन हमें अगर पूरी तरह से हमें हर्ट नहीं करना है यह जो काम करता है उसको समझेंगे तो हम जादा जागरुक बन पाएंगे अब आते हैं दूसरे तरह के लोगों के उपर दूसरे तरह के लोग वे लोग हैं जो इन physical plane में momentarily awakened रहते है हैं यह जागरुक होते हैं मतलब वह उनकी जो capability है वो momentary है मतलब कभी इस पर जागरुक है अगले पूल वही जैसे हम जैसे normal पहले प्रकार के इंसन जैसे बहेव करता है उसी प्रकार हो बहेव करता है बट कभी कभी momentarily हमें यह लगता है कि हमने यहां पर गलत किया यह हमें पश्चाताप होता है यह हम जागरुक होते हैं या फिर वापस इसे ना करने के ठांते भी हैं लेकिन हम fully awakened नहीं है हम all the time मतलब पूरे जिंदिगी हम दुख्या उस तरह का principle के लिए पूरा चीज हम अवेकर नहीं है तो वहां पे बस हमारा जो हमारे जो विचार है या फिर thought, action, speech काया मन बाक्य मतलों फिजिकल आक्शन मन में बिजो विचार चाल रहा है और हमारी speech अगर यहाँ पर जो हो रहा है यह फिर उतना ही मतलब जो चल रहा है घुँछ बिन शीक बिडिक भी चिल रहा है यह पिर अच्छा है जो हिसाब से हम वे घटना क्रब घट रही हैं पर हमारे mental plane में या physical level पर जो भी हम कर रहे हैं उसका जो effect है हम देखके अभी खुश है कि उसने मुझे सुनाया मैंने दो उसको भी चार सब्सक्राइब पर उसका actual effect क्या होता है हम जब एस जो etheric plane में जाते हैं वहाँ पे ही हमें समझ में आता है मतलब लिखक लिखते हैं जो hell की hell this is what is hell मतलब जो नर्क या hell जिसको कहा गया है यही phase है मतलब जब आप खुद के कर्म के बारे में momentarily awakened हो और उस कर्म का परिणाम क्या हो रहा है जब आप एथरिक plane में जाते हैं तो उस समय हम थोड़ा बहुत उसको देखते हैं लिखक उधारन दिये हैं दो मतलब उधारन के तो हम इसको समझाने की कोशिश की है लिखक में वत सुंदर उधारन है ध्यान देजेगा उधारन के लिए एक हमने एक कारवाई की और हम बहुत खुश हो गए लेकिन इथर plane में जब हम जाते हैं तब हम देखते हैं कि हमने कितने कानूनों को हमारे जो action था हमने फिजिकल प्लेन में कोई action किया था उस कितने कानूनों को परिशाम किया है और कितने लोगों को नुकसान पहुचा है अब वहां पे लेकिन हमने physical plane में वह realize ही नहीं किया था हमने हमने कोई action की लड़सी कोई action किया है और हम बहुत खुश हो गए कि हमने यह मैंने action किया लेकिन उस यहां पे एक्जंपल के लिए लिखक ने लिखा है मानने जिए हमने एक जंगल में गए और एक तीर छोड़ा किसी एक प्राणी को मानने के लिए लड़स से जब हमने तीर छोड़ा तो वो कीटों को जाते वक्त इतने कीटों उड़ रहे थे कितने पेड़ों को नुकसान पहुचाया और फाइनली जिसको मारा वो भी मर गया मतलब यह जो हमने हम जब फिसिकल ब्लेन में होते हैं हमने बोला कि लक्षम है जिसको मानना था मानने मान लिजए एक खरेण को या फिर एक डियर को हमने मारा तो अगर हमारा final था कि वो मर गया लेकिन ये जो बीच में कितने लोगों को तकलीफ हो रही है वो हमें समझ में ही नहीं आया है जब हमें आखिर कर हमें लगता है कि हमने उसको मारा और हम खुश हो गया और ये खतम हो गया पर ये ऐसा नहीं है ये तो एक example था ये एक action का हमारे सब्द हमारे action या कार्य इवन हमारे विचार भी लगाता नुकसान करते जा रहे हैं अगर ये विनाशकारी और हानिकारक होता है मतलब हमें काय मनवाक्य से कुछ ना कुछ डिस्ट्रॉय करते रहते हैं इस इस अगषमिस वहीं की पहले प्रकार की आदमीने अब यहीं गलती हनघी दूसरे प्रकार कि आदमीने बीना जाने वापस आग्या नहीं ये और यहां और यह जाकर्ण renowned proposing व यहां रहन यह सब्सूल करते सालवले इति शाया वहां पर मतलब एथरेक प्लेन में जाके वह वहां पर यह चीजों को देखता है रियलाइज करता है और जो यह हम जो इसे देख सकते हैं और देखता है या पर जान सकता है यह और जो यह जो conscious living है यह बहुत महत्वपूर्ण है लेकिन लोग शायद ही एक साचित जीवन जी र इस पर जीवन रहते हैं वह बस एक स्वचालेत रूप से यह फिर आटमेटिकली वह कुछ चीजें करते जा रहे हैं चीजों को महसूस करें चीजों के बार में सोच रहे हैं और जानने के और उनके कारियों का जो जानते ही नहीं है बिना जाने कि उसका परिणाम क्या हो रह हम नेगेटिविटी कर रहा है हमने कोई चोरी की हमने किसी को धोका दे लेकिन हम अभी बस एक छोटी से जोटी तो बोला था मैंने लेकिन उसके परिणाम क्या है उसके बारे में वो बंदा अवगत ही नहीं होते हैं अवगत ही नहीं होते हैं उनके कार्य का परिणाम कई प्राणियों कई कानूनों कई सिद्धान्तों और कई मान को या स्टैंडर्ड को परिशान करेगा लेकिन उन्हें पता लगता है कि वे तो बस सिर्फ एक छोटा सा जूट ही तो बोला था या फिर छोटा सा कोई धोका ही तो दिया था लेकिन मतलब एक छोटा सा जूट बोला गया है या फिर एक धोका जो दिया गया है उसका परिणाम किस लेवल पर कितने कानून कितने सिद्धान्त कितने मानक और मतलब कितने लेवल पर यह एफेक्ट कर रहा है वहां हमने तो बोलेंगी, कि हमने तो एक सिर्फ एक जूट तो बोला था, या फिर एक धोका ही तो दिया था, पर अन्य संसार में जब यह जाता है, यह एक फैंटास्टिकली ग्रो करके, यह मौंस्टर का रूप ले लेता है, यहां पर एक चोरी की है, एक छोटी सी पैन की ही चोरी की लड़ से लेकिन वो जब जाता है उस प्लेन में वो चोरी और वो इंटेंशन वो उसका सारा ही चीज वहाँ पर वो एक कालपनिक रूप से विरार अवस्ता लेके एक मॉंस्टर का रूप ले लेता है और यह जब मेंटल प्लेन तक महुंचता है तो वो कानून के तर का दर्द और पीड़े का पीड़ा को में उजागर होता है मतलब हमें तब ही वो धर्ती पे वापस भेजता है एक्जाक्ली हमने जो किया था एक्जाक्ली वही मतलब बनाई फरनाई जैसा सिच्वेशन ही कह सकते हैं हम उसी तरह से ही हमारी यहां पर वो फीलिंग्स जब आ बतलब एक जो उजागर हम उजागर होता है हमारा जो चेतना का जागरत होना यही तब ही होता है हम जाते हैं कि हमारा कोई भी कर्म फोर लेवल्स में एफेक्ट करता है फिसिकल इमोशनल मेंटल स्पिरिच्वल तो हम सिर्फ मेंटल लेवल तक ही यहां पर बात करें हमने ज स्पिरिच्वल हमारा जो लेवल है उसके बारे में हम विचारी नहीं कर रहे हैं सोचे हमारी कितनी अधोगती हो रही है फाइनली यह जो दोनों प्रकार के हमने लोगों के बारे में जाना इसमें से हमने जाना कि हमारी जो हमें खुद जागरुक रहना या conscious living हमको खुद ही इसी physical plane में ही develop करना है वहाँ पर जाके हमारा कोई growth नहीं हो रहा है तो फिर हमें जो भी करना है इसी world में ही करना है तो बहतर होगा दोस्तों हम लोग conscious living को अपनाएं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही कल हम जो बाकी प्रकार के जो ट्रावलर्स हैं हम उसको cover करेंगे तब तक दोस्तों खुश रहे स्वस्त रहे धन्यवाद